नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपका चैनल Rajasthan Guruji पर एक और नई फ्रेश वीडियो के साथ में। दोस्तों आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है राजस्थान के जो 19 नए ज़िले बने हैं और तीन नए संभाग बने हैं दोस्तों, उसको आपको याद कैसे करना है, क्योंकि आने वाले जो जितने भी कंपटीशन एग्ज़ाम हैं उसमें से यह प्रश्न जरूर पूछा जाएगा दोस्तों। तो आपको एक शानदार मैजिक लाइन, जादुई लाइन हम आपको बताएंगे जिससे आपको तीन संभाग भी याद हो जाएंगे और साथ ही साथ ये 19 नए ज़िले भी आपको पूरे कंठस्थ याद हो जाएंगे इस वीडियो के लास्ट तक, आपको ये मैं गारंटी देता हूँ। बस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें दोस्तों, और देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, क्योंकि ऐसी वीडियो आपके लिए हमेशा हम लाया करते हैं। बाकी रीट की जो आंसर की है दोस्तों, जो ऑफिशियल है, और पेपर और आंसर की दोनों हमारे चैनल पर हमने डाल दिए दोस्तों, आप जा करके ज़रूर देख लें आपके रीट में कितने नंबर आ रहे हैं, आप चेक कर सकते हैं बिल्कुल। तो चलते हैं दोस्तों फटाफट से ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों 19 ज़िले याद करने के लिए आपको ये जो लाइन आपके सामने जादुई लाइन हमने तैयार की है दोस्तों, तो आपको बस ये लाइन याद कर लेनी है। आपने लाइन याद कर ली, इसी लाइन में 1919 ज़िले जो हैं, जो नए बने हैं, वो आपको इन लाइनों में मिल जाएंगे। आपको सिर्फ लाइन याद करनी है। और लाइन क्या है दोस्तों कि अब्दुल खेफत शाह जो व्यक्ति हैं दोस्तों, आप एक कहानी की तरह हमको समझिए। अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी, अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी के ब्याह की डीवीडी को बा ने फेंक दिया। अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी के ब्याह की डीवीडी को बा ने फेंक दिया। दोस्तों ये लाइन अगर आपने याद कर ली तो 19 जिले आपको कंठस्थ हो जाएंगे। आपको बारी बारी से मैं सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में बता रहा हूँ दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि लास्ट में आपको संभाग की ट्रिक भी हमने बताई है। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पे अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी के ब्याह की डीवीडी को बाने फेंक दिया। अब इसमें हम जानते हैं दोस्तों, आपको अगर नहीं दिख रहा हो तो हमने यहाँ पे ये जो ट्रिक है वो आपको यहाँ पे बिल्कुल टाइपिंग में भी लिख दी है। अब जानते हैं दोस्तों इसमें से ज़िले आपको कैसे निकालने हैं। तो ज़िले दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, तो दोस्तों ये जो नए ज़िले बने हैं, हम आपको वीडियो में ये भी बताएंगे कि ये कौन-कौन से पुराने ज़िलों से निकलकर नए ज़िले बने हैं दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले जो नाम आ रहा है यहाँ पे अब्दुल, ये अब्दुल जो नाम आ रहा है इसमें जो अ है, अ से निकलता है दोस्तों अपना अनूपगढ़, अ से निकलता है अनूपगढ़, ब से निकलता है दोस्तों बहरोड़। ये बहरोड़ जो है वो कोटपुतली का ही भाग है दोस्तों, ये दोनों सेम है, बहरोड़ और कोटपुतली दोनों सेम है। तो आप इसको मैंने क्या है कि नाम जो है वो दोनों याद रहे इसलिए इसको ट्रिक में डाल दिया है। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे बहरोड हो गया, उसके बाद में आता है दोस्तों यहाँ पे दूदू, दूदू जो जिला है बना है नया अभी। उसके बाद में दोस्तों ख से आता है या खे से आता है खेरथल, खेरथल आ गया अपना। फ से आ गया दोस्तों फलोदी, स से आ गया सलूम्बर, शाह से आ गया अपना यहाँ पे शाहपुरा, उसके बाद में नीम से आ गया दोस्तों नीम का थाना, के से आ गया दोस्तों केकड़ी, सा से आ गया दोस्तों सांचौर, ग से आ गया दोस्तों गंगापुर सिटी, को से आ गया कोटपुतली। अब दोस्तों बात आती है जयपुर जोधपुर की, तो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न जो ज़िले हैं वो यहाँ पे होगा, क्योंकि प्रश्न यहाँ से उठेगा, क्योंकि जयपुर और जोधपुर को बांटा है दिशाओं के आधार पे। अब जो दिशा बांटी है दोस्तों, इसमें से ही प्रश्न कंफ्यूज होंगे दोस्तों, तो इसको हमने यहाँ पे बिल्कुल सरल तरीके से बांट दिया। आपको सिर्फ ये याद रखना है जोधपुर पीपी। क्या याद रखना है दोस्तों? जोधपुर पीपी। तो जोधपुर को बांटा है दोस्तों, पीपी का मतलब होता है पूरब पश्चिम में। अब ये पीपी आपको याद रह गया तो आपको बस एक ही याद रखना है, जोधपुर को याद रखना है, क्योंकि जयपुर जो है वो दो दिशाएं तो हो गई अपने पूरब और पश्चिम हो गई, तो दो दिशाएं बची उत्तर दक्षिण, तो उत्तर दक्षिण चला जाता है जयपुर के अंदर। आपको बस ये दो दिशाएं याद रखनी है, पूरब और पश्चिम। जोधपुर पीपी याद हो गया तो जयपुर उत्तर दक्षिण भी हो जाएगा। अब दोस्तों आगे चलते हैं, तो आगे जाए है अपना यहाँ पे ब्याह, तो ब्याह में ये ब्याह से आता है दोस्तों ब्यावर, ब्याह से अपना ब्यावर हो गया। अब आगे चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे डी वी डी, इसमें डी वी डी में डी का मतलब है डीग और डी का मतलब है डीडवाना। ये दो डी डी है यहाँ पे, तो आपको ये दो दो डी डी को एक साथ याद रखना है। डी, पहले डी का मतलब है डीग और दूसरे डी का मतलब है डीगवाना। अब लास्ट में आता है दोस्तों बा, तो बा का मतलब होता है बालोतरा। ये दोस्तों जो 19 जिले की लिस्ट आई थी दोस्तों, ये 19 19 जिले आपको उस ट्रिक में मिल गए होंगे। आप भले ही मिलान कर लीजिए, आप देख पा रहे होंगे अनूपगढ़, बालोतरा, ब्यावर, डीग, डीडवाना, कुचामन, दूदू, गंगापुर सिटी, जयपुर, जयपुर, जोधपुर, जोधपुर, केकड़ी, कोटपुतली, खेरथल, नीमका थाना, फलोदी, सलूम्बर, सांचौर और शाहपुरा। ये 1919 जिले अपनी जो ट्रिक हैं, अपनी जो जादुई लाइन है दोस्तों, उसमें कवर हो चुके हैं। अब दोस्तों देख लेते हैं कि ये जो नए ज़िले बने हैं 19 ज़िले, वो कौन से पुराने ज़िलों में पहले सम्मिलित थे। दोस्तों यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है, इसलिए आपको ये भी याद रखना है और ये भी इस ट्रिक के अंदर ही हमने यहाँ पे लिख दिया है। तो आप देख पा रहे होंगे, देखो अनूपगढ़ जो था वो ज़िला पहले श्री गंगानगर के अंदर पड़ता था।
उसके बाद में जो बहरोड है दोस्तों, ये कोटपुतली का ही भाग है और कोटपुतली जो है वो है अपने अलवर के अंदर। कोटपुतली हो गया दोस्तों, कोटपुतली और बहरोड। इसके बाद में आता है दोस्तों दूदू। तो दूदू जो है वो अपना यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जूम करके मैं बता देता हूँ आपको, दूदू जो है वो दूदू जयपुर के अंदर पहले पड़ता था। उसके बाद में आता है दोस्तों खैरथल। तो खैरथल अपना पड़ता था यहाँ पे पहले अलवर के अंदर, खैरथल अपना पड़ता था अलवर के अंदर। फलोदी तो था वो था दोस्तों जोधपुर के अंदर। फलोदी किस में था पहले? जोधपुर के अंदर। सलूम्बर जो था वो था अपने उदयपुर के अंदर दोस्तों। सलूम्बर अपना कहाँ पहले था? उदयपुर के अंदर। शाह से आता है दोस्तों, शाह से शाहपुरा। तो शाहपुरा जो था वो था भीलवाड़ा में, पहले किस में था? भीलवाड़ा में। नीम का थाना पहले था दोस्तों सीकर के अंदर। नीम का थाना किस में था पहले? सीकर के अंदर। केकड़ी जो जिला बना है वो पहले अजमेर का भाग था। पहले किसका भाग था? अजमेर का भाग था। सांचौर जो था वो था जालोर का भाग था। गंगापुर सिटी जो थी वो सवाई माधोपुर की भाग थी। इसके बाद में दोस्तों आगे चलते हैं, आगे आता है अपना कोटपुतली हो गया। जयपुर जो था वो जयपुर का ही भाग था पहले, जो कि उत्तर दक्षिण हो चुका है। और जोधपुर जो था वो जोधपुर का ही भाग था, जो कि पूरब और पश्चिम में बांट दिया है दोस्तों। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पी पी पूरब और पश्चिम, ये आपको बिल्कुल याद रखने की बात आती है, जोधपुर याद रख लेना है बस। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे जो है वो अपना है ब्याह। तो ब्यावर जो था वो पहले था अजमेर के अंदर, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं डीग। तो डीग जो था वो भरतपुर के अंदर था। किसमें था दोस्तों? भरतपुर के अंदर था। डीडवाना जो था वो था कुचामन सिटी के अंदर दोस्तों। कुचामन सिटी जो थी वो थी नागौर के अंदर। तो डीडवाना किसमें था? नागौर में था। अब आगे चलते हैं बालोतरा। तो बालोतरा जो था वो था दोस्तों जिला पहले बाड़मेर का भाग था। किसका भाग था? बाड़मेर का। तो आपको यहाँ से भी ये प्रश्न बिल्कुल यहाँ पे एग्जामिनर बना सकता है कि जो नए जिले बने हैं वो पुराने कौन से जिले के भाग थे दोस्तों, तो वो भी आपको याद रखने पड़ेंगे। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो हमने कवर किए हैं पूरे उन्नीस उन्नीस जिले। यहाँ पे देखो आप पहला जिला जो है वो अनूपगढ़ हो गया, दूसरा जिला यहाँ पे दूदू हो गया, तीसरा जिला यहाँ पे हो गया दोस्तों खैरथल, चौथा जिला हो गया फलोदी, पांचवा जिला हो गया सलूम्बर, छठा जिला हो गया शाहपुरा, सातवां जिला हो गया नीम का थाना, इसके बाद में आठवां जिला हो गया केकड़ी, नौवां जिला हो गया सांचौर, दसवां जिला हो गया यहाँ पे गंगापुर सिटी, ग्यारहवां जिला हो गया दोस्तों कोटपुतली बहरोड, ये वाला कोटपुतली और बहरोड। बारह तेरह दोस्तों हो गए यहाँ पे जयपुर के उत्तर दक्षिण। इसके बाद में चौदह पंद्रह हो गए दोस्तों यहाँ पे जोधपुर के पूरब पश्चिम। इसके बाद में ब्यावर अपना आ गया यहाँ पे सोलहवां जिला, सत्तरवां जिला दोस्तों यहाँ पे आ गया अपना डीग, और अट्ठारहवां जिला दोस्तों यहाँ पे आ गया अपना डिडवाना, और उन्नीसवां जिला लास्ट जिला दोस्तों आ गया अपना बालोतरा। तो ये उन्नीस जिले हो चुके हैं। अब जो तीन संभाग दोस्तों अपने बचे हैं, आपको इन तीन संभागों को कैसे आपको याद रखना है, तो बिल्कुल एक सिंपल सी जादुई लाइन छोटी सी हमने बनाई है, वो है दोस्तों यहाँ पे बीपीएस स्कूल आपको याद रखनी है।
बीपीएस स्कूल आपने याद रख ली दोस्तों, बीपीएस स्कूल का नाम है वो आपको याद रख लेना है। तो बी से आ गया दोस्तों बांसवाड़ा, पी से आ गया दोस्तों पाली और एस से आ गया दोस्तों सीकर। तो यहाँ पे तीन संभाग अपने जो नए बने हैं यहाँ पे दोस्तों, बांसवाड़ा, पाली और सीकर, ये तीनों इस बीपीएस स्कूल की लाइन में आपको याद हो जाते हैं। ये नए संभाग हैं दोस्तों। दोस्तों ये जो ट्रिक है, ये दोनों ट्रिकों की जो आप में फ़ोटो देख रहे हैं, ये फ़ोटो हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, जिसका लिंक हमने इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी लिख दिया है और इस वीडियो के लास्ट के 10 से 15 सेकंड में आपको यहाँ पे टेलीग्राम का एक आइकन दिखेगा दोस्तों, तो उस पर भी क्लिक करके आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे आपको सारी जो ये इसकी पीडीएफ है रीड की या वगैरह वगैरह सारी जो अपडेट होती है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती हैं, तो आप जाके ज़रूर ज्वाइन कर लें ताकि आपको ये जो ट्रिक है उसके फ़ोटो जो हैं वो भी मिल जाएंगे दोस्तों। बाकी जो हैं वो हमने आपको बता दिए, यहाँ पे उन्नीस उन्नीस ज़िले बता दिए, तीन संभाग याद करने की ट्रिक बता दी। आशा है आपको यह ट्रिक बिल्कुल याद हो गई होगी अब तक, क्योंकि अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी के ब्याह की डीवीडी को बाने फेंक दिया। बस ये लाइन अगर आपने याद कर ली दोस्तों तो आपको 1919 जिले याद हो जाएंगे। मेरे साथ मैं चाहता हूं कि आप दोहराएं, अब्दुल खेफत शाह नीम के साग को जयपुर जोधपुर पीपी के ब्याह की डीवीडी को बा ने फेंक दिया। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये लाल वाला बटन जो है आपके सामने दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी अपडेट होगी दोस्तों वो आपको सबसे पहले मिलेगी। हमारे चैनल पर जो भी ऑथेंटिक न्यूज़ होती है वो सबसे पहले हम डाल देते हैं। वीडियो को आपके जितने भी साथी हैं दोस्तों जिनको ये ट्रिक याद करने की ज़रूरत है उन तक यह वीडियो ज़रूर पहुँचाएँ। और आपको कैसा लगा वीडियो वो आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना है दोस्तों, इससे हमको क्या है मोटिवेशन मिलता है। मिलते हैं ऐसी अपडेट के साथ में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।